दादी माँ के ज़बरदस्त gharelu nuskhe एक बार ज़रूर सुने। नंबर एक, पानी में नींबू निचोड़कर नहाने से आपकी स्किन चिकनी और मुलायम बनती है। नंबर दो, काले खजूर खाने से कमर मजबूत बनती है और इससे कमर दर्द भी नहीं होता है। नंबर तीन, अगर आप रोज़ाना कच्चा प्याज खाते हैं तो आपको कैंसर कभी नहीं हो सकता है। नंबर चार, नींद नहीं आ रही है तो नींबू चाट ले, इससे नींद अच्छी आएगी। नंबर पाँच, जिनको खट्टे डिकार आते हैं बस चुटकी भर जीरा खा लें, इसके खट्टे डिकार आना बंद हो जाएंगे। नंबर छः, सेंधा नमक शरीर के दर्द को कम करता है। नंबर सात, दांतों में कीड़ा लग जाए तो रात में सोने से पहले दांतों के नीचे थोड़ा सा हींग का टुकड़ा दबाने से कीड़ा अपने आप निकल जाएगा। नंबर आठ, जिनके पेट में गैस ज़्यादा बनती है उनको मेथी दाने का सेवन करना चाहिए। नंबर नौ, रात के समय दही नहीं खाना चाहिए क्योंकि इससे आपके जोड़ों में दर्द, ठंड, जुकाम, खांसी हो सकती है। नंबर दस, खाना खाने के तुरंत बाद चाय नहीं पीनी चाहिए, इससे खाना अच्छे तरह से नहीं हजम होता है। नंबर ग्यारह, अगर आप दिल को मजबूत करना चाहते हैं तो रोज़ाना सेब का सेवन करें। नंबर बारह, पैदल चलने से पहले थोड़ा सा पानी पी लें, पी लेना चाहिए, इससे कमजोरी नहीं आती है। नंबर तेरह, कम बोलने वाले इंसान का दिमाग बहुत तेज होता है। नंबर चौदह, चेहरे पर नारियल का तेल लगाने से चेहरे के दाने ठीक हो जाते हैं और चेहरे पर ग्लो भी आता है। पर ध्यान रखें कि अगर चेहरे पर नारियल का तेल सूट करता हो तो ही लगाएं। नंबर पंद्रह, कई लोगों को आपने कच्चा बैंगन खाते हुए देखा होगा। कच्चा बैंगन हेल्थ के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है, इससे इंसान का दिल मजबूत होता है। नंबर सोलह, मखानों को कच्चा खाने की बजाय थोड़ा सा घी में फ्राई करके थोड़ा सा सेंधा नमक मिलाकर खाएं। नंबर सत्रह, ज़्यादा सोचने और ज़्यादा टेंशन लेने वाले इंसान के चेहरे पर झुर्रियाँ आ जाती हैं। नंबर अठारह, सुबह खाली पेट एलोवेरा जूस पीना बहुत फ़ायदेमंद होता है, इससे चेहरे पर ग्लो आता है, ये आपको बीमारियों से बचाता है, साथ ही साथ पेट की जो आंतें उसमें जलन को शांत करता है। नंबर उन्नीस, अगर आपको एक ही रात में चेहरे पर ग्लो लाना है तो एक चम्मच मेथी दाना को रात में पानी में भिगोकर रख दें, सुबह उसका बारीक सा पेस्ट बना लें, फिर इसमें एलोवेरा जेल, थोड़ा सा खीरे का रस डाल दें। अब इसको अपने चेहरे पर पाँच से सात मिनट के लिए लगा लें।
फिर इसको हल्के हाथों से मसाज करते हुए चेहरे को पानी से साफ कर लें। नंबर बीस, सेब और मूली एक साथ खाने से शरीर में सफ़ेद दाग हो जाते हैं। नंबर इक्कीस, छोटे बच्चों को एक केला रोजाना जरूर खिलाएं, उससे उनकी हड्डियां मजबूत होती हैं। नंबर बाईस, सप्ताह में एक बार नारियल का तेल में प्याज का रस मिलाकर बालों पर मालिश करने से नए बाल उग जाते हैं। नंबर तेईस, जिनके दांत टेढ़े होते हैं उनको रोजाना पुदीना रगड़ना चाहिए, इससे दांत सीधे हो जाते हैं। नंबर चौबीस, हाथों से कपड़े धोने से दिल मजबूत होता है, हाथों की मांसपेशियां मजबूत होती हैं और डिप्रेशन जैसी बीमारियों से बचा जा सकता है। नंबर पच्चीस, अगर आपको बदहजमी की परेशानी हो रही है तो एक गिलास ठंडा पानी पी लें। नंबर छब्बीस, चेहरे पर अनचाहे बालों से परेशान हैं, इसके लिए भी एक घरेलू नुस्खा है जिसमें दही के साथ बेसन का प्रयोग करें। यह आपकी त्वचा को ब्लीच करने में मदद करेगा और साफ करेगा। ऑयली स्किन वाले दूध में गेहूं के आटे का प्रयोग करें, इससे चेहरे से जुड़ी सभी बीमारियां दूर हो जाएंगी। नंबर सत्ताईस, अगर आप अपने बेरंग होठों से परेशान हैं और गुलाबी होठ पाना चाहते हैं तो ये नुस्खा इस्तेमाल करें। सफ़ेद चीनी में समान मात्रा में कॉफ़ी पाउडर मिलाएं। इस मिश्रण में जैतून या नारियल के तेल की कुछ बूंदें डालें, नींबू के रस की कुछ बूंदें डालें और धीरे-धीरे अपने होठों पर पंद्रह मिनट तक रगड़ें। बेहतर परिणाम पाने के लिए सप्ताह में एक से दो बार जरूर लगाएं। नंबर अट्ठाईस, यदि आपको कोल्ड ड्रिंक्स, डिब्बा बंद जूस, चाय, कॉफ़ी अधिक पीने का शौक़ है तो ऐसा करना थोड़ा कम कर दें। इन्हें पिए बिना नहीं रह सकते हैं तो एक से दो दिनों के अंतराल में जड़ी बूटियों से तैयार काढ़ा ज़रूर पिएं। ऐसा करके आप इन पेय पदार्थों से होने वाले नुकसानों को बैलेंस कर सकेंगे। काढ़ा आप तुलसी, काली मिर्च, अदरक, सौंठ, दालचीनी, लौंग आदि से तैयार कर सकते हैं। इस काढ़े को पीने से वायरल फीवर, कोल्ड फ्लू, सर्दी जुकाम, गले में खराश जैसी मौसमी बीमारियों से भी बचाव होगा। नंबर उनतीस, अदरक और लहसुन का इस्तेमाल आप अपने खाने में अधिक करें, खासकर ठंड के मौसम में। इनके सेवन से आप मौसमी परेशानियों से बचे रहेंगे। अदरक की चाय पिएं या फिर एक छोटा टुकड़ा चबाकर खाएं। लहसुन खाने से पेट की समस्याएं दूर होती हैं। दादी माँ के नुस्खों में अदरक लहसुन का सेवन वर्षों से शामिल है।
सुबह खाली पेट लहसुन की दो कली चबाकर खाएंगे तो पेट के रोग दूर होंगे। नंबर तीस, हल्दी का इस्तेमाल काफ़ी समय से खूबसूरती को बढ़ाने के लिए किया जाता रहा है। तो कच्चे दूध में चुटकी भर हल्दी मिलाकर चेहरे व हाथ पर लगाने से और हल्के हाथों से मसाज करें। इससे स्किन पर जमी गंदगी बाहर निकल जाती है और चेहरे से लेकर हाथ पैर तक की चमक बढ़ जाती है। नंबर इकतीस, खांसी में करौंदे के पत्ते को शहद के साथ खाने से आराम मिलता है। नंबर बत्तीस, बादाम की तेल की दो से तीन बूंदें आंखों के नीचे लगा लें और रात भर के लिए छोड़ दें। आप सिर्फ तीन से चार दिनों में उन काले घेरों को अलविदा कह सकते हैं। नंबर तैंतीस, अगर अंडर आर्म से बदबू आए तो नींबू के छिलके को उस जगह रगड़ लें। नंबर चौंतीस, रात को सोते वक्त मुंह और हाथ पैरों को अच्छे से धोकर सोएं, इससे नींद अच्छी आती है। नंबर पैंतीस, बासी मुंह जानबूझकर खांसी करने से सीने का बलगम दूर होता है। नंबर छत्तीस, ज़्यादा खाने वाले लोगों को बीमारी जल्द ही घेर लेती है, इसलिए भूख से थोड़ा कम खाना खाएं। नंबर सैंतीस, ज़्यादा खट्टी और चटपटी चीज़ें शरीर को नुकसान पहुंचाती है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद और आपका दिन शुभ हो।